Hello everyone, welcome back to my channel कहीं साइ फीमेल्स को पहली बार प्रेगनेंसी टेस्ट कर रही होती है तो उनको नहीं पता होता है कि C-Line क्या है, T-Line क्या है जो कि आप देख रहे होंगे प्रेगनेंसी टेस्ट किट में C-Line आती है, T-Line आती है जिसका मतलब वो नहीं समझ पाती और प्रेगनेंसी है या नहीं है पॉजिटिव या निगेटिव प्रेगनेंसी है ये उनको कंफर्म नहीं हो पाता तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि C-Line आ रही है केवल तो क्या ये निगेटिव है या फिर पॉजिटिव है क्या हम इसको समझें लाफ्स तर जरूर जुड़े रहें काफी हैलफिल वीडियो आपके हो सकती है तो देखिए प्रेगनेंसी किट में दो तरह के किट होते हैं जिससे कि आप इजली समझ पाते हैं पॉजिटिव निगेटिव लिखा होता है तो वहाँ पे आप समझ पाते हैं कि पॉजिटिव है या निगेटिव है कन्फिजन वाली बात तब आती है जहां पे T और C सेक्शन लिखा होता है तो C और T का मतलब क्या होता है सबसे पहले C का मतलब समझते हैं हम C का मतलब होता है control line जी हाँ C का मतलब होता है control line जो कि आपको first में ही दिखेगी और उसके बाद जो second line होती है T लिखा होता है उसका मतलब होता है testing line तो आप समझ गए होंगे कि T और C का मतलब क्या होता है बात कर लेते हैं केवल C पे अगर लाइन आ रही है तो उसका क्या मतलब होता है क्या हम इसको positive समझें या negative समझें तो केवल C पे अगर आपकी line आ रही है तो उसका मतलब है negative जी हाँ C पे केवल line आ रही है और T पे कोई भी तो वहां पर टेस्ट आपका निगेटीव होता है यानि कि आप प्रेग्नेंट नहीं है जी हां तो उम्मिद करती हूं आपका कनफिजन दूर हो गया होगा इस से रिलेटेड प्रेग्नेंसी टेस्ट कैसे करते हैं कहां पर यूरिन डालते हैं, कितने टाइम तक आपको वेट करना होता है, T और C लाइन का मतलब और अगर आपकी केवल T लाइन आ रही है, C नहीं आ रही है, यह सारे वीडियो मैंने बनाई हुए है, डिटेल में काफी अच्छे से समझाएगा है, जिनका लिंक में डिस्कॉप्सन पर दे दूँगी, या फिर मेरे चैनल के प्लेइलिस्ट पर आप जाएंगे, तो वहाँ पर एक प्रेग्नेंसी टेस्ट करके एक प्लेइलिस्ट है, वहाँ पर आप जाके वीडियो वाच कर सकते हैं, तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिएफ़ रही होगी रही हो हते हैं, तो फिर मिलते हैं किसे और इंट्रेस्टिंग वीडियो किसान, थैंक्यू, थैंक्स वर वचिए